Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot. Guys, The Divine Light Tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि Jo Insaan Aapke ऊपर तंत्र क्रिया कर रहा है उसका Hooliya क्या है, उसके ट्रेट्स क्या हैं, उसकी छवि क्या है, वो कैसा दिखता है, क्या उसके ट्रेट्स हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू जानने की कोशिश करेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading करना चाहते हैं, सॉरी करवाना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर और, और देखते हैं कि वो कौन इंसान है जो आपके ऊपर तंत्र क्रिया प्रयोग कर रहा है, कौन आपके ऊपर Black magic कर रहा है, आपका बुरा करना चाहता है। उसके हम नेम के इनिशियल देखेंगे, उसके ट्रेट्स, बहुत सारी चीज़ें देखेंगे जिससे आप आइडेंटिफाई कर सको कि वही इंसान है जिस पर आपको डाउट है कि ये आपके ऊपर कुछ काला जादू कर सकता है। देखिए, मैजिक जो है, जो Black magic है, यहाँ पर नाम Black magic इसलिए दिया गया है क्योंकि मैजिक जो है दो तरह का होता है, एक अच्छा और एक बुरा। जो हम अच्छे के लिए करते हैं, दूसरों की भलाई के लिए करते हैं, अपने अच्छे के लिए करते हैं, उसको हम वाइट मैजिक बोलते हैं। और जो किसी का बुरा करने के लिए किए, किया जाता है उसको Black magic किया जाता कहा जाता है। तब हम चलते हैं और देखते हैं कि वो कौन इंसान है। आपको आंख बंद करके भगवान से प्रार्थना करनी है और विशेषकर शिव शंकर भोलेनाथ और माँ काली से आपको प्रार्थना करनी है। आंख बंद करके पाँच मिनट का आप पॉज लीजिए और जो वीडियो को जो है वो पॉज कीजिए और पाँच मिनट का आप ब्रेक लें और उसके बाद ही ये वीडियो देखें। तो वो कौन व्यक्ति है जो आपके ऊपर तंत्र क्रिया कर रहा है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। तो पहला कार्ड देखिए आ गया, डार्क एनर्जी का डेथ कार्ड। आपकी राशियां भी बताऊंगी, उस इंसान की राशियां भी बताऊंगी, उसने उस इंसान के इनिशियल भी बताऊंगी, उसके ट्रेट्स भी बताऊंगी, सब कुछ बताऊंगी इस रीडिंग में। तो यहाँ पर आ गया सन का कार्ड। तो वो कौन इंसान है जो आपके ऊपर तंत्र क्रिया कर रहा है, उसके ट्रेट्स हम देखेंगे इन कार्ड्स के थ्रू।
Queen of cups, temperance. देखिए डेविल का कार्ड आ चुका है। Six of pentacles. तो कौन इंसान है जो आपके ऊपर तंत्र क्रिया कर रहा है? Page of pentacles, six of cups, two of swords, nine of pentacles, queen of wands and two of cups. कुछ कार्ड और हम लेंगे, कुछ कार्ड और लेंगे हम। तो यहाँ पर जो कार्ड निकल कर आ रहा है वो house, high honour, gift, thoughts, imprisonment, और एक कार्ड और निकालेंगे, मेन मेल, फैमिली रूम। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपकी राशियों की। आपकी राशि जो है यहाँ पर तुला हो सकती है, वृष हो सकती है, आपकी राशि वृश्चिक हो सकती है, मकर हो सकती है, धनु हो सकती है, सिंह हो सकती है, ये आपकी राशियाँ हो सकती हैं। आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ जो है वो मार्च हो सकता है, जून हो सकता है, फरवरी हो सकता है, सितंबर हो सकता है। जून मैंने बताई चुकी हूँ आपको, है ना। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ कार्ड्स जो है वो बयां कर रहे हैं खुद ही कि डेफिनेटली जिसने भी Black magic किया है वो बहुत छुपा हुआ रुस्तम है, क्योंकि यहाँ पर डेथ का कार्ड है या स्कॉर्पियन एनर्जी है। स्कॉर्पियन जो एनर्जी होती है ना वो बहुत छुपे रुस्तम होते हैं, मतलब वो ऊपर से कुछ और दिखते हैं और अंदर कुछ और उनके चल रहा होता है। बदले की भावना रहती है उनके मन में। वो भले ही आपसे मीठा मीठा बोलें, भले ही मीठे मीठी बात करें, लेकिन अंदर उनके जो है कपट, छल कपट की भावना होती है। डेविल का कार्ड बता रहा है कि डेफिनेटली Black magic किया हुआ है। अब ये कौन हो सकता है? ये आपके पिता, जो आपके पिता हैं उनकी तरफ से उनका कोई रिश्तेदार हो सकता है, मतलब कोई पैटर्नल रिलेटिव आपका हो सकता है। कुछ लोगों के लिए ऐसा आ रहा है ये जो इंसान है ये आपकी मैटरनल साइड से भी हो सकता है। और मेन जो अगर ओवरऑल मैं एनर्जी की बात करूं तो मेन जो आपसे जो Black magic करने का वो रीज़न है वो ये है कि द एम्प्रेस, आप इतने ग्रो क्यों हो रहे हो, आप इतने आगे क्यों बढ़ रहे हो, आप इतने प्रॉस्पेरियस क्यों हो रहे हो, आप इतने शाइन क्यों कर रहे हो, ग्रो क्यों कर रहे हो। इसीलिए आपकी लाइफ में इतनी प्रॉस्पेरिटी एबंडेंस क्यों है, आपकी लाइफ इतनी स्मूथ क्यों चल रही है, ये मेन रीज़न है। और ये जो इंसान है ना, ये इंसान, इसके जो बाल हैं इसके ग्रे बाल हो सकते हैं, ग्रेइश मतलब ब्राउनिश इसके बाल हो सकते हैं। और ये जो इंसान है ये दुबला पतला, कुछ लोगों के लिए आ रहा है दुबला पतला इंसान है ना। और यहाँ पर कुछ लोगों के लिए ऐसा आ रहा है, पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है कि ये इंसान ना भले ही मैच्योर्ड हो, भले ही इसकी एज हो, लेकिन ये एज से दिखता नहीं है, एज का बहुत छोटा दिखता है। अगर इसको आप दूर से देखोगे तो ये ऐसा दिखेगा 25 साल के आसपास की इसकी उम्र दिखेगी, लेकिन ये इंसान जो है बहुत मैच्योर्ड है, बहुत उम्र का है ज़्यादा। साथ साथ टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, इसको यही नहीं पता कि सही क्या है गलत क्या है। देखो जो लोग मंद बुद्धि के हम कह सकते हैं, जिनकी सोच खराब होती है या जिनकी सोच या जिनका ये कह सकते हैं एक परसेप्शन ये खराब हो सकता है, इस तरह के लोग जो है ना दूसरों का बुरा करने के लिए आतुर होते हैं। और ये जो इंसान है ना ये आपको कंट्रोल करने की कोशिश करना चाहता है। ये जो इंसान है ये आपकी लाइफ को कंट्रोल करना चाहता है।
और यहाँ पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है, हो सकता है आपने इस इंसान को पैसे दिए हों, आपने जब इस इंसान से पैसे मांगे, जब आपने अपना पैसा वापस मांगा तो हो सकता है ये इंसान, इस इंसान को बुरा लग गया। हालांकि आपने कुछ बुरा नहीं किया, आपने कुछ गलत नहीं किया, लेकिन इस इंसान को बुरा लग गया कि आपने पैसे क्यों मांगे। तो इस कारण से हो सकता है इसने आपके ऊपर कुछ गलत किया है। और ये जो गलत किया है ये किसी गिफ्ट के थ्रू किया है, कुछ खाने की चीज़ आपको दी है, कुछ गिफ्ट के रूप में लाया है, दिवाली पे लाया हो या कोई त्योहार पड़ा हो, होली पड़ी हो या नवरात्रि का प्रसाद लेकर आया हो, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। प्रसाद के रूप में इस इंसान ने आपको जो है Black magic किया है, प्रसाद खिलाकर किया है, कुछ मीठा खिलाकर किया है। जो जैसा ये इंसान दिखता है ना वैसी इसकी सोच ही नहीं है, इसकी सोच बहुत ख़राब है। साथ साथ ये मेन मेल हो सकता है और हो सकता है कुछ लोगों के लिए आ रहा पाँच परसेंट लोगों के लिए हो सकता है इस इंसान का आपके साथ विवाद हुआ हो और आपने इसकी शिकायत पुलिस में की हो और इस कारण से इसकी जेल हो गई हो, इसको जेल हो गई हो। तो तब से ये जो है आपके लिए एक रंजिश पाल के बैठा है और उसके बाद इसने कुछ, कुछ लोगों के लिए ऐसा आ रहा है, देखिए कि हो सकता है इसने आपसे माफ़ी मांगी हो आकर और बहाने से कुछ चीज़ आपको दी हो या आपके पास छोड़ के गया हो कोई सामान, ऐसा भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हो सकता है ये बहुत हाई ऑनर, बहुत, बहुत हाई पोस्ट पर हो सकता है किसी भी डिपार्टमेंट में। साथ साथ हाउस आ रहा है यहाँ पर, तो हो सकता है ये आपका कोई परिवार का सदस्य हो सकता है जिसके साथ आपकी मीटिंग हुई हो घर, घर पर, या किसी घर को लेकर हो सकता है आपकी मीटिंग हुई हो, जो हमारा एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है उसको लेकर हो सकता है कुछ मीटिंग हुई हो, क्योंकि फैमिली रूम आ रहा है। और ये हो सकता है उसके फेवर में नहीं गया हो, जो मीटिंग हुई ये उसके फेवर में नहीं गई हो, इस कारण से इस इंसान ने आपके ऊपर Black magic किया। कुछ लोगों के लिए, पाँच परसेंट लोगों के लिए ये भी आ रहा है, हो सकता है ये इंसान आपकी खूबसूरती से अट्रैक्ट हो और आप इसको पसंद नहीं कर रहे हो, तो इसी ने आपको वशीकरण करने के लिए जो है आपको किया हो, या आपकी, आप बहुत पैसे वाली फैमिली से हो सकते हो और ये इंसान चाहता हो कि आपके थ्रू उसकी लाइफ संवर जाए। इस कारण से इस पर्सन ने आपके ऊपर Black magic किया है ना। और इसका हुलिया भी मैं आपको बता देती हूँ। कुछ लोगों के लिए ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये जो पर्सन है ना, ये दाढ़ी और इसकी मूछें हैं। और कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि इसकी सिर्फ मूछें हैं, है ना। और, और भी मैं ट्रेड्स आपको बताऊंगी। हो सकता है ये पास्ट आपका बचपन का कोई दोस्त हो सकता है और ये आपकी लाइफ में फिर से आया हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। रिकन्सिलेशन के बहाने, सुलह के बहाने हो सकता है इसने आपके साथ पैचअप किया और पैचअप करने के साथ साथ इसने आपको कुछ चीज़ें ऑफ़र की हो खाने की ऐसी, तो आपने जनरली तौर पर खा ली हो, ऐसा भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मैं कुछ कार्ड्स और निकालूंगी और उन कार्ड्स के थ्रू हम क्लैरिफाई करेंगे उसकी राशियाँ। तो यहाँ पर कुछ कार्ड्स, हैंडमेड कार्ड है, वो निकालूंगी, उसके थ्रू भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि देखो, एडिक्शन ऑफ सिगरेट, इस इंसान को ना सिगरेट का एडिक्शन हो सकता है। बहुत बातूनी हो सकता है, बहुत ज़्यादा बक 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 करना, बहुत ज़्यादा बात करना, बहुत ज़्यादा बोलना। फ्रेंडली हो सकता है। देखिए ये हो सकता है फ्रेंड होने का नाटक करता हो, फ्रेंडली हो आपके साथ। मोल ऑन अपर लिप्स, तो इसके होंठ के ऊपर एक तिल हो सकता है अगर ये फीमेल है तो, या मेल के ऊपर भी हो सकता है होंठ के ऊपर तिल। आपके ही जितनी एज का हो सकता है ये इंसान। तीन कार्ड निकल के आए हैं, गिरे हैं। फैमिली का कोई मेंबर हो सकता है, डिफरेंट बैकग्राउंड से हो सकता है, इसका बैकग्राउंड डिफरेंट हो, इसका कल्चर डिफरेंट हो। कंप्यूटर साइंस में ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट इसने किया हो।
और टीचर हो सकता है, ये लेक्चरार हो सकता है, प्रोफेसर हो सकता है, लेफ्टी हो सकता है, उल्टे हाथ से काम करता हो, उल्टे हाथ से खाता हो, उल्टे हाथ से लिखता हो। इसके कर्ली हेयर हो सकते हैं। और ये जो इंसान है हो सकता है आपको सोशल मीडिया पर फॉलो करता हो और सोशल मीडिया के थ्रू ही आपकी इससे फ्रेंडशिप हुई हो। और भी हम लेंगे। बहुत अग्रेसिव नेचर इसका हो सकता है, बहुत गुस्से वाला हो सकता है ये इंसान। फेयर कलर हो सकता है इसका, गोरा कलर हो सकता है, फेयर कम्प्लेक्शन हो सकता है। आर्ट एंड म्यूज़िक का इसको शौक हो सकता है, पेंटिंग का शौक हो सकता है, सिंगिंग का हो सकता है, इसको म्यूज़िक का शौक हो सकता है। या आपका पड़ोसी या कलीग हो सकता है, या ये कोई ऐसा इंसान हो सकता है जो आपके ही कॉलोनी में, आपके घर के पास रहता हो। डार्क ग्रे इसकी आईज हो सकती हैं। और इसकी राशि जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकती है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस इसकी राशि हो सकती है। यहाँ पर हम कुछ और भी निकालेंगे आपके लिए जो सामने आ जाएगा। तो इसके नाम का जो इनिशियल है वो बी हो सकता है, इसके नाम का इनिशियल एच हो सकता है। सिक्स नंबर इसकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, सिक्स नंबर की, सिक्स किसी भी मंथ की। और ये जो है बहुत ये कह सकते हैं केतु इसका बहुत स्ट्रांग हो सकता है, या ये कह सकते हैं इसकी राशि जो है मकर हो सकती है, इस, इसकी राशि मीन हो सकती है, इसकी राशि सिंह हो सकती है, इसकी राशि मतलब ये मार्स बहुत अग्रेसिव हो सकता है, मार्स इसका मंगल बहुत स्ट्रांग हो सकता है। ये ट्रेट्स इसके हो सकते हैं इस इंसान के। इसको उठा के मैं रख रही हूँ, इनिशियल भी हम देखेंगे।
इसके नेम का इनिशियल एल हो सकता है, एन हो सकता है, ओ हो सकता है, एफ हो सकता है, आई हो सकता है, एम हो सकता है, ई हो सकता है, जी हो सकता है, जी डबल है। तो ये इसके नेम के इनिशियल हो सकते हैं। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।